हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपना CISF constable tradesman का ऑनलाइन फॉर्म फिल कैसे करोगे। इसकी टोटल नंबर ऑफ जो पोस्टर्स रहने वाली है वो सात सौ सतासी रहने वाली है। इसमें जो है all India male and female apply कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप अपना CISF constable tradesman का ऑनलाइन फॉर्म फिल कैसे करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप लोग तो वीडियो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन, पीसी, कंप्यूटर के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा C I S F R E C T. C I S F R E C double T search करने के बाद आपके सामने यहाँ पे सी I S F की जो W W dot C I S F recruitment dot in का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, तो आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको नोटिस बोर्ड शो हो जाएगा, तो यहाँ से आप अपनी नोटिफिकेशन चेक कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2022 का जो लिंक है वो एक्टिवेट हो गया है। तो आपको सबसे पहले अगर आप न्यू कैंडिडेट हैं तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करनी होगी। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना होगा कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2022। तो आप आपको पहले दिखाते हैं कि न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करोगे। तो आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी बेसिक डिटेल्स फिल करनी होगी। इसमें जो आपकी डिटेल है वो एज पर मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट होगी। पहले आपको नेम अपना फिल करना है, उसके बाद आपको फिर से दोबारा अपना नेम वेरीफाई करना है, फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फादर नेम फिल करना है। उसके बाद आपको फिर से वेरीफाई करना होगा अपना फादर नेम। उसके बाद आपको मदर नेम फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर देना है, आप मेल हो फीमेल। उसके बाद आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कंटेक्ट डिटेल्स फिल करनी है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। यहाँ पे आपको अपनी प्रॉपर ईमेल आईडी फिल करनी है ताकि आपको फ्यूचर में कोई मेल सेंड किया जाएगा सीआईएसएफ की तरफ से। उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म करनी होगी अपनी email ID. Email ID confirm करने के बाद आपको I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बताएगा greeting you are successfully registered with CISF online recruitment. आपका जो रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड जो है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे सेंड किया जाएगा। उसमें आपका जो रजिस्ट्रेशन आईडी भी होगा और पासवर्ड भी होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप फिर से रीडायरेक्ट हो जाओगे सीआईएसएफ के होम पेज के। उसके बाद आपको यहाँ पे कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2022, तो इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे जो आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भेजा गया है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है candidate can apply CISF tradesman, तो आपको यहाँ पे क्लिक here to apply पे क्लिक करना होगा। क्लिक here to apply पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन दी है तो आपको यहाँ पे अपनी इंस्ट्रक्शन पढ़नी होगी। इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पे जो ऑलरेडी डिटेल्स है वो आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट कर देनी है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको बता रहा है कि आप और कहीं स्टेट में माइग्रेटेड हो, तो अगर आप माइग्रेटेड हो अनदर स्टेट में तो आपको यस करना है, अदरवाइज आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको बता रहा है कि आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो सिविल है या आर्मी थ्रू किया है, तो आपको यहाँ पे जो भी है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिविल है, स्टेट बोर्ड से किया है, तो आपको यहाँ पे सिविल सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बता रहा है कि आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो क्या ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन, ट्वेल्थ, टेंथ जो भी है, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है। रिलीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको बता रहा है do you have belong to hill area, अगर आप हिल एरिया से हैं तो आपको यस कर देना, अगर नहीं तो एक्स सर्विसमैन है तो आपको यस करना है, अगर नहीं तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ से आपको अपना जो ट्रेड है वो सिलेक्ट करना है। आप कुक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, cobbler, tailor, barber, washerman, sweeper, mason, तो आप जिस भी ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको वो ट्रेड यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स देना होगा, जैसे कि आपकी कहीं बॉडी पे कोई निशान होगा, मोल होगा, तो आपको वो विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क अपना जो है वो दो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स यहाँ पे देने होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना है। पहले आपको अपना विलेज, वार्ड, उसके बाद पोस्ट ऑफिस, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट कर देनी है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपने आप पिन कोड फिल करना है। उसके बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे same as a permanent address पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ से आपको type of ID card select कर देना है। आपके पास अगर आधार कार्ड अवेलेबल है तो आधार कार्ड सेलेक्ट कर देना है। Driving licence, PAN card, passport, voter ID card जो भी आपके पास अगर अवेलेबल है। अगर इनमें से कोई नहीं तो आपको यहाँ पे अदर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बता रहा है whether the date printed on photograph, आपके फोटोग्राफ पे डेट मेंशन होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो सकता है।
उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, आपको बता रहा है कि आपको टर्मिनेटेड किया गया है, तो आपको यहाँ पे सब ऑप्शंस पे नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे I have certified पे क्लिक करना है। I have certified पे क्लिक करने के बाद आपको सेव एंड प्रीव्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपकी यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाएगी, तो आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे आफ्टर क्लिक ऑन सबमिट इस पे टिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फाइनल सबमिशन कर देना। अगर आपको कोई गलती लगी है तो आपको यहाँ पे एडिट एप्लीकेशन कर देनी है। तो डिटेल चेक करने के बाद आपको फाइनल सबमिट पे क्लिक करना है। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको प्रूफ ऑफ एज अपलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एजुकेशनल सर्टिफिकेट टेंथ की अपलोड करनी है। उसके बाद आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करनी है। उसके बाद आपका फोटोग्राफ अपलोड करना है। उसमें आपका जो फोटो है उसमें आपकी जो डेट है वो मेंशन होनी चाहिए। तो उसके बाद आपको यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करनी है। सिग्नेचर और फोटो का जो साइज़ है, सिग्नेचर का जो साइज़ है वो 10 से 20 के बी रहने वाला। उसके बाद फोटो का साइज़ 20 से 50 के बी। डोमिसाइल सर्टिफिकेट का जो साइज़ है वो पीडीएफ फॉर्मेट में रहेगा, उसका जो साइज़ है मैक्सिमम 1 एमबी तक रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे चूज डॉक्यूमेंट, चूज फाइल पे क्लिक करना है। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद सारे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर देने हैं। तो आपको पहले जब आप डॉक्यूमेंट यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करना होगा। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए हैं। यहाँ से आप एक एक डॉक्यूमेंट्स व्यू कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा documents have been submitted successfully, तो आपको ओके पे क्लिक ओके पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ जो है वो पेमेंट करना होगा। उसके बाद आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। प्रोसीड टू पे पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप S B I net banking, S B I debit card, U P I, S B I branch या अदर बैंक डेबिट कार्ड है आपके पास या क्रेडिट कार्ड, तो आपको यहाँ से कोई भी एक पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट कर देना है। पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपने हंड्रेड रुपीज़ जो है वो पे कर देने हैं। हंड्रेड रुपीज़ पे करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट सक्सेसफुली हो जाएगा। तो उसके बाद आपका जो प्रिंट आउट है वो जनरेट हो जाएगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो? तो आप सबसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करना ना भूलें।